आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Type of respiration seen in parasitic helminths dash. पूछा गया है कि किस टाइप के रेस्पिरेशन जो है वो helminthes में दिखाई देते हैं। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो helminthes ऐसे पैरासाइट होते हैं जिनको कि हम लोग एंडोपैरासाइट के नाम से जानते हैं। एंडोपैरासाइट इसीलिए कहते हैं क्योंकि ये बॉडी के अंदर जाके जो होस्ट होते हैं उसके स्टमक और इंटेस्टाइन में रिसाइड करते हैं। और क्या करते हैं कि वही स्टमक और इंटेस्टाइन से ये लोग फूड को एब्जॉर्ब करते हैं। और इसी वजह से क्या होता है कि इनमें कोई भी खुद का डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो नहीं होता है, नो डाइजेस्टिव सिस्टम प्रेजेंट। और ये डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट होने का यही एकमात्र वजह होता है कि ये लोग जो न्यूट्रिशन होता है वो बेसिकली होस्ट का ही न्यूट्रिशन ये लोग एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो मेन बात क्या होता है कि इनका जो लाइवलीहुड होता है वो एक ऐसे एनवायरनमेंट में होता है जहाँ पे ऑक्सीजन जो है वो लैक करता है, यानी लैक ऑफ ऑक्सीजन कंडीशन में। और ऐसे जो एरियाज होते हैं या फिर ऐसे जो प्रोसेस होते हैं उनको हम लोग एनएरोबिक रेस्पिरेशन के नाम से जानते हैं। और यही लैक ऑफ कंडीशन में ये पैरासाइट्स जो हैं वो इनसाइड द बॉडी पाए जाते हैं या फिर रिसाइड करते हैं। इसलिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे एनएरोबिक रेस्पिरेशन। एरोबिक रेस्पिरेशन का अगर बात करें तो जो मेन चीज़ एरोबिक में पाया जाता है तो वो होता है यूज ऑफ ऑक्सीजन। और यूज ऑफ ऑक्सीजन जो है वो हायर ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है, जैसे कि कॉर्डेटा या फिर इनवर्टिब्रेट्स में भी देखा जाता है। लेकिन जो इंडोपैरासाइट्स होते हैं वहाँ पे मेनली एनारोबिक जो रेस्पिरेशन होता है वही दिखाई देता है और इसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे। और जो यहाँ पे एग्जाम्पल बन जाता है वो हो जाता है जैसे फॉर एग्जाम्पल हम लोग टेप वॉर्म को लिख सकते हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।